हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Plots की, जानेंगे Plots को कैसे क्रिएट करते हैं और हम लोग बात करेंगे MATPLOTLIB की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगा MATPLOTLIB की। MATPLOTLIB हमारा एक डाटा विजुअलाइजेशन इंजन होता है जो कि मल्टीपल ऑपरेटिंग सिस्टम में और बैकएंड्स में ईजिली चल जाता है। इसको हम लोग यूज़ करते हैं जब हमें कभी भी Plots को क्रिएट करना होता है, चाहे वो बार ग्राफ हो, पाई ग्राफ हो, ठीक है, कि जितने डिफरेंट तरह के ग्राफ्स होते हैं, अगर हमें वो हमें क्रिएट करने हैं तो हमें इसका यूज़ करना पड़ता है। तो वही हम आज करने वाले हैं। सबसे पहले इसको इंपोर्ट करेंगे, फिर यहाँ से हम लोग क्या करेंगे आपको बताऊंगा Plots कैसे क्रिएट करते हैं और Plots में क्या-क्या एट्रीब्यूट्स होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने Pandas और NumPy को इंपोर्ट कर रखा है। यहाँ पर सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक वेरिएबल ले लूँगा एक्स नेम से, इसमें मैं क्या करूँगा रैंडम नंबर जनरेट कराऊंगा, ठीक है। कितनी बार हम लोग रैंडम नंबर जनरेट करा चुके हैं वही सेम तरीके से। तो यहाँ पर लिखूंगा नॉर्मल और मैं इसका साइज़ बताऊंगा कितने मुझे रैंडम नंबर चाहिए। तो मुझे हंड्रेड रैंडम नंबर चाहिए यहाँ पर, ठीक हो गया। अब देखिए इस-, इससे मुझे प्लॉट क्रिएट करना है तो मुझे सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, MATLAB को इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर उसके दो तरीके हैं। सबसे पहले आप लिखेंगे इंपोर्ट और यहाँ लिखेंगे मैथ और यहाँ लिखेंगे प्लॉट और फिर lib dot P Y lot S P L T, ठीक है। ये कन्वेंशन आपका पी एल टी, जैसे आपका पी डी कन्वेंशन है, एन पी कन्वेंशन है, वो भी आपका पी एल टी कन्वेंशन है। आप कोई भी नहीं सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन आप इस तरीके से लिख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी, यहाँ पर P Y, P Y plot है, ठीक है। इसको मैं यहाँ पर रन करता हूँ। दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका यह है कि आप लिखें फ्रॉम और यहाँ लिखें MATPLOTLIB, ठीक है, और फिर इंपोर्ट करें पी वाई प्लॉट को, ठीक है, एस पी एल टी, ठीक है। कन्वेंशन वही फॉलो करेंगे। फिर हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पर P L T dot plot लिखूंगा और मुझे वेरिएबल बताना है कि कौन से प्लॉट में है, और यहाँ पर जितने टाइप के आर्ग्यूमेंट डलते हैं, ठीक है, वो हम एक एक करके आपको बताते चले जाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले एक्स, यहाँ पर जो हमारा डाटा है एक्स, ठीक है, वो उसको हम यहाँ पर इसके अंदर पास कर रहे हैं। तो इस तरह से मुझे एक ग्राफ देखने को मिल रहा है, ठीक है। ये इसकी लोकेशंस यहाँ पर बता रहा है। अगर मैं सेमीकोलन लगा लेता हूँ, इसको फिर रन करता हूँ, तो ये ऊपर जो लोकेशन बता रहा है वो नहीं हट जाएगी। और इस तरह से मेरा एक प्लॉट क्रिएट करके मेरे को यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। अब देखिए थोड़ा साइज़ को और इंक्रीज़ करता हूँ मैं, यहाँ पर मैं साइज़ को कर लेता हूँ फोर हंड्रेड, ठीक है। और यहाँ पर फिर, फिर से प्लॉट को क्रिएट करता हूँ यहाँ पर, तो मुझे इस तरह का कुछ डाटा देखने को मिलेगा। और यहाँ पर मैं जो हमारा डाटा है उसके साथ फंक्शंस भी लगा सकता हूँ। जैसे अगर मैं कम्युनिटी सम लगाना चाहता हूँ तो उसके लिए लगाता हूँ कम सम, और यहाँ पर ठीक है कम्युनिटी सम लगाया मैंने, इसको मैंने यहाँ पर रन किया तो यहाँ पर देखिए इस तरह का मुझे ग्राफ यहाँ पर शो किया आया, ठीक है। अब मैं यहाँ पर देखना चाहता हूँ कि मेरे पास स्टाइल कौन-कौन से अवेलेबल हैं, ठीक है। तो सबसे पहले स्टाइल की बात करेंगे। यहाँ पर मैं कुछ इनको ऐड कर लेता हूँ। स्टाइल चेक करने के लिए मैं डालूंगा पी एल टी और फिर मैं डालूंगा स्टाइल डॉट अवेलेबल।
इसको मैंने रन किया तो यहाँ पर देखिए इतने सारे मुझे यहाँ पर स्टाइल्स मिले, ठीक है। तो यहाँ पर से मैं कोई सा भी यूज़ कर सकता हूँ, मैं जी जी प्लॉट यूज़ करूँगा और जी जी प्लॉट हम लोग पांडा में भी यूज़ करते हैं और जब आर प्रोग्रामिंग में भी हम लोग जी जी प्लॉट का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जी जी प्लॉट का यूज़ करूँगा, ठीक है। ये इसका एक स्टाइल है, आप डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल के चेक कर सकते हैं, एक एक करके सबको बताना है पॉसिबल नहीं होगा यहाँ पर। तो यहाँ लिखूँगा स्टाइल और यहाँ लिखूँगा यूज़ और फिर मुझे सिंगल कोटेशन के अंदर बताना पड़ेगा कौन का कौन सा यूज़ कर रहा हूँ, मैं जी जी प्लॉट यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है। शिफ्ट एंटर, अब मैं इस प्लॉट को यूज़ करूँगा और मैं अब अपने अगर इस कोड को यहाँ से दोबारा चलाता हूँ, ठीक है, इसको मैं रन करता हूँ यहाँ पर से, तो मुझे इस स्टाइल में देखिए मिलेगा, इस कलर में मिलेगा। अब ये रैंडमली है कलर, इन्हें चूज़ कर रखा है खुद से, मैंने यहाँ पर कोई सिलेक्ट नहीं किया है कलर को, तो यहाँ पर मैं कलर भी चेंज करा सकता हूँ, लेकिन वो उसके एट्रीब्यूट्स के बारे में पहले हम बाद में आएंगे। अब क्या हो, मुझे एक ही ग्राफ में दो तरह के डाटा को शो करना है, तो किस लिए कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, एक और, तो यहाँ पर एक और वेरिएबल लेते हैं, y is equal to N P dot, यहाँ पर लिखूंगा रैंडम डॉट, यहाँ पर लिखूंगा नॉर्मल, और यहाँ पर हम लोग इसका साइज दे देंगे 400, इसका साइज मैं 400 दे रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, इससे प्लॉट क्रिएट करता हूँ, तो सबसे लिखूंगा पी एल टी डॉट, यहाँ लिखूंगा प्लॉट, और यहाँ पर किसको पास कर रहे हैं, वाई को, और इसमें भी हम कम्युनिटी सम फंक्शंस को लगा रहे हैं, ठीक है। इसको मैंने रन कराया तो इस तरह से डाटा मिला मेरे को, और यहाँ पर देखिए इसकी लोकेशन मुझे ये दिखा रहा है, यहाँ पर सेमीकोलन लगा लूँगा तो ये हट जाएगा, और हमारे वहाँ की चिड़िया थोड़ी पागल हो गई है। तो इस तरह का डाटा मुझे देखने को मिल रहा है, लेकिन अभी भी हमारे डिफरेंट डिफरेंट Plots में आ रहा है। तो मैं क्या कर सकता हूँ कि अगर मुझे एक ही Plots में चाहिए तो, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको एक साथ रन करना पड़ेगा दोनों कमांड्स को। तो यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, सबसे पहले मैं एक्स वाली कमांड कॉपी कर ली मैंने, ठीक है, इसको मैंने यहाँ लिख लिया, एंटर दबाऊंगा, और सेकंड जो कमांड है इसको मैंने यहाँ से कॉपी किया और यहाँ कर दिया इसको मैंने पेस्ट, और दोनों को शिफ्ट एंटर दबाऊंगा तो दोनों मुझे एक ही ग्राफ में दिखेंगे। तो यहाँ पर देखेंगे दोनों डिफरेंट डिफरेंट कलर से भी दिखाई दे रहे हैं, दिखाई दे रहे हैं, लेकिन हमें अभी पता नहीं चल रहा है कि कौन सा कौन सा वाला है। अगर आप किसी को ये डाटा दिखाएंगे तो ये पता नहीं चल रहा है कि एक्स वाला कौन सा है, वाई वाला कौन सा है, या फिर एक्स वाला डाटा कौन सा है, वाई वाला डाटा कौन सा है। तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर इसके लेबल्स भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, कि एक्स में कौन सा लेबल है। तो यहीं पर मैं दे देता हूँ लेबल्स को, यहाँ पर आप कॉमा लगाएंगे, सबसे पहले लिखेंगे आप लेबल, ठीक है, सिंगल कोटेशन में मैंने दिया एक्स, तो इसका लेबल एक्स हो गया। अब मैं सेकंड वाले को यहाँ पर लेबल दे दूंगा, इसको दे दूंगा नेम वाई, ठीक है, या फिर आप जेड भी दे सकते हैं, आपकी मर्जी, मैं जेड दे देता हूँ। देखिए जेड दे दिया मैंने। अब देखिए इन दोनों को मैं रन करता हूँ फिर से, ठीक है, लेकिन अभी तक हमारा लेबल नहीं आया, क्योंकि लेबल में हम लोग क्या करना पड़ेगा, Legend बनाना पड़ेगा। Legend बनाने के लिए हम लोग लिखेंगे P L T dot legend, ठीक है, और फिर हम इसकी लोकेशन देंगे, और यहाँ पर डी होगा, ठीक है, यहाँ पर लिखेंगे लॉक, और यहाँ पर हम बताएंगे जैसे अपर राइट में मुझे चाहिए या अपर लेफ्ट में मुझे चाहिए, तो लिखूंगा अपर लेफ्ट, ठीक है, इस तरीके से इसको मैं रन करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए अपर लेफ्ट में मेरे को यहाँ पर मिला। अगर मैं अपर राइट में लिखता हूँ ठीक है। इसको रन करता हूँ तो मुझे अपर राइट में मिलेगा, लेकिन यहाँ पर सूटेबल नहीं है, ठीक है। अपर लेफ्ट में ही सही था हमारा, तो यहाँ पर इसको अपर लेफ्ट में ही कर लेंगे, ठीक है। डाटा चेंज शो करके यहाँ पर अपर लेफ्ट में कर दिया मैंने, और इसे मूव कर सकते हैं हम अपने अकॉर्डिंग। अब देखिए मैं आपको कलर भी चेंज करना सिखाता हूँ कि जैसे अगर मुझे वाई वेरिएबल का या एक्स वेरिएबल का कलर चेंज करना हो तो मुझे एक पैरामीटर देना पड़ेगा यहाँ पर कलर, ठीक है। यहाँ पर सिंगल कोटेशन लगाऊंगा, यहाँ पर मैंने जैसे किया पर्पल, या फिर मैं देता हूँ येलो, ठीक है। इसको रन करता हूँ तो देखिए येलो में मेरा डाटा अब शो हो रहा है मेरे को यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो हमारा ग्राफ हमें मिल रहा है यहाँ पर, ये हमारे एक्सिस में बना हुआ है, ठीक है। जो लाइंस हैं हमारी ये एक्सिस में बनी हुई है और इनको होल्ड करके क्या रख रहा है, फिगर होल्ड करके रखा है। तो यहाँ पर अगर मैं आपको करके दिखाऊं तो आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। देखिए अगर मैं इस तरह से लिखता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ फिगर, ठीक है, कॉमा एक्सिस, ठीक है। जो भी आपका प्लॉट होता है वो दो डिपार्टमेंट डिवाइड होते हैं, फिगर और एक्सिस में। अब देखिए फिगर क्या होता है, एक्सिस क्या होता है, वो करके दिखाता हूँ आपको। मैं लिखता हूँ पी एल टी और यहाँ लिखता हूँ सब प्लॉट। मैंने इसको रन किया तो यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि इस तरह का मुझे यहाँ पर एक ब्लैंक सा ग्राफ बन के आया। तो ये आपका फिगर है। अब एक्सेस क्या होती हैं, एक्सेस में जो लाइंस आती हैं वो आपकी एक्सेस होती हैं, ठीक है। अब मैं अपने ग्राफ में यहाँ पर क्या करूँगा, एक्सेस में ये दोनों लाइंस को क्रिएट करने वाला हूँ। तो यहाँ से इस पूरे लाइन कोड को मैं कर लेता हूँ कॉपी, ठीक है। इसके अंदर मैं यहाँ पर कर दूंगा इसमें पेस्ट, ठीक है। और यहाँ पर थोड़ा सा चेंजेस करूँगा, यहाँ पर जैसे पी एल टी मैंने यहाँ पर लिखा है तो यहाँ पर मैं लिखूंगा यहाँ पर एक्सेस, ठीक है, इस तरह से यहाँ भी। अब देखिए अब मैं इसको यहाँ पर रन करता हूँ तो मुझे सेम आउटपुट देखने को मिल रहा है जैसे मुझे पहले मिल रहा था। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पर जो हमें बैकग्राउंड में दिख रहा है, ठीक है, ये ब्लॉक्स जो दिख रहे हैं ये आपके फिगर्स हैं और जो लाइन्स है आपकी वो क्या है, आपकी एक्सिस है। अब देखिए अगर ये फिगर है तो इस फिगर का मैं साइज़ भी यहाँ पर चेंज कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मुझे सिंपल क्या लिखना पड़ेगा, यहाँ लिखना पड़ेगा मुझे figure dot set underscore size underscore inches, ठीक है। इंचेस में साइज चेंज कर रहा हूँ, जैसे कि मैंने लिखा है टेन बाई फाइव, इस तरीके से, ठीक है। इसको मैंने रन किया तो मुझे इस तरह का देखिए यहाँ पर ग्राफ मिला, इसका साइज यहाँ पर चेंज हो गया है। अगर फिर से चेंज करता हूँ जैसे टेन बाई टू, ठीक है, तो इस तरह से मुझे यहाँ पर डाटा देखने को मिलेगा। तो आज हमने जाना कि कैसे हम अपने प्लॉट्स को क्रिएट करते हैं और फिगर्स क्या होते हैं, एक्सेस क्या होते हैं और MATPLOTLIB क्या होते हैं। नेक्स्ट वीडियो हम लोग जानेंगे लाइन ग्राफ्स के बारे में। तो आज के लिए इतना ही। Thank you watching, good bye, take care.